इतिहास में संभवत पहली घटना है जब एयरपोर्ट के अंदर प्लेन से जो है जिस रूप में उतारा गया पवन खेड़ा जी को अरेस्ट करने के लिए, आसाम पुलिस आकर के उतार रही है। और उसके कारण सभी हमारे जो नेता लोग, के सी वेणुगोपाल जी, सुरजेवाला जी, सुप्रिया जी जा रहे थे दिल्ली रायपुर अधिवेशन के अंदर, जो हमारा महाअधिवेशन है। अब ये हद हो गई है कि जितनी निंदा करें उतनी कम है। हर राजनीतिक पार्टियों के अधिवेशन होते हैं और महाअधिवेशन होते हैं। ये हमारा प्लेनरी अधिवेशन है रायपुर के अंदर। एक तरफ वहाँ छापा डाले जा रहे हैं नेताओं पर रायपुर के अंदर तीन दिन से। आज इतनी बड़ी घटना हुई कि आप जिस रूप में पवन खेड़ा जी को उतारा गया, उसके प्रोटेस्ट में सभी नेता लोग उतर गए, वहाँ धरना दिया है। ये घटना देश नहीं दुनिया भर के अंदर हमारे देश की बदनामी करवाएगी। ये सरकार चाहती क्या है? क्या प्रधानमंत्री जी को, गृह मंत्री जी को नॉलेज में नहीं है ये? कोई मान सकेगा इस बात को? क्या उनके बगैर नॉलेज के इस प्रकार कोई हिम्मत कर सकता है? बहुत दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति बनती जा रही है देश के अंदर। इसलिए हम बार बार कहते हैं कि लोकतंत्र को खतरा हो रहा है, संविधान की धज्जियां उड़ रही है। राहुल गांधी जी का मकसद जो था भारत जोड़ो यात्रा क्या था? यही तो था। महंगाई और बेरोजगारी पर ध्यान दिया नहीं जा रहा है, तनाव बढ़ता ही जा रहा है, हिंसा बढ़ती जा रही है। वो प्रेम की बात करते हैं, अहिंसा की बात करते हैं, तो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति बनती जा रही है। मुझे बहुत चिंता लगी हुई है कि ये किस रूप में देश की दिशा में जाएगा, किसी को नहीं मालूम है। अहम घमंड काम नहीं आएगा इनका। आम जनता इनके अहम को, घमंड को धराशायी कर देगी, इनको मालूम नहीं पड़ेगा। इसलिए मुझे कहते अफसोस है कि आज लंबा राजनीतिक जीवन हमने बिताया है, इंदिरा जी को बदनाम करते हुए इमरजेंसी लगा दी है। आज इमरजेंसी के बुरे हालात हैं, कम से कम उन्होंने कानून का सहारा लेकर के इमरजेंसी लगाई थी और जनता ने उस वक्त भी उसको पसंद नहीं किया, इसलिए चुनाव हार गए थे। ये तो बिना घोषित किए हुए इमरजेंसी से इमरजेंसी बड़ी लगा दी है। कितने पत्रकार, साहित्यकार और लेखक जेलों में बंद है, किसी को मालूम है? केरला का पत्रकार आया था, वो डेढ़ साल बंद रहा, सुप्रीम कोर्ट से उसको जमानत मिली है। क्या क्या हो रहा है देश के अंदर, बहुत चिंताजनक बात है। देशवासियों को मैं समझता हूँ इन बातों में गौर करना चाहिए, चिंतन करना चाहिए, मनन करना चाहिए और जहाँ बस चले सरकार के नुमाइंदों को बताना चाहिए कि आपका रास्ता सही रास्ता नहीं है, आप गलत रास्ते पर चल पड़े हो और ये रास्ता आपको दुख देगा, आपको दुख देगा, देश को दुख देगा। बहुत स्थिति खराब है, देश की बदनामी पूरे मुल्क में, दुनिया मुल्कों के अंदर हो रही है, पूरी दुनिया के मुल्कों में बदनामी हो रही है। हमारा चिंता का विषय होना चाहिए। धन्यवाद।